दोस्तों वो बिहार के सहरसा से तलुक रखने वाले जैजहा ने सारे गवापा में पर्चम लहड़ा दिया क्या लाजवाब सिंगिंग करते हैं वो सहरसा के छोटे से गाउं से निकल कर सारे गवापा के इतने बड़े मंच तक पहुँचना अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है वो लाखो लोगों के लिए प्रेड़ना का काम कर रहे हैं जो सिंगिंग की दुनिया में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं उन्होंने सारे गवापा के मंच से सुखी पाजी का गाना लगन लागी पर जवर्दस पर होमेज दिया परिनाम ये हुआ कि उन्हें शो में एंट्री मिली और अगले एपिसोड में और धमाल मचाते नजर आएंगे बढ़ा दे कि जब वो मंच पर आये और जज परंपरा को मालुम हुआ कि वो सहर साब बिहार से आते हैं तो उन्हें पूछा कि आपको मैथली आती है तो जै ने हा किया और मैथली में बात करके दिखाया और आपको सुनकर ताजूब होगा कि परंपरा को भी मैथली आती है और उन्होंने भी जब आप मैथली में ही दिया प्रंप्रा ने जब पूछा कि क्या सपना लेकर आप यहां आए हैं तो जय ने कहा कि इस मंच पर पहुंचना और यह सब देखना ही अपने आप में सपना है और अब वहा हकीकत हो रहा है यह अकेले जय जहा की बात नहीं है बिहार के लाखो युवाओं की बात है जो बड़े मंच की तलाश कर रहे हैं यही कारण है कि सोशल मीडिया पर जय को जवदत सपोर्ट मिल रहा है कमेंट बॉक्स में जय और सिर्फ जयो का ही नाम दिख रहा है बाकि दोस्तों आपको इस शो में फेविट सिंगर कौन है आपको जय जहा की सिंगिंग कैसी लगती है जवड़ कि देगा